नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट कैप्शन के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत जिलाधिकारी कार्यालय से निःशुल्क सूचना किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे पर शेयर अवश्य करें, अपने अपने ग्रुपों में शेयर करें, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जहां हो अवश्य शेयर करें, जिससे हर व्यक्ति को इस तरह की जानकारी मिल सके तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए आज हम लोग जानेंगे कि जिलाधिकारी कार्यालय से निःशुल्क सूचना किस प्रकार प्राप्त कर सकते हैं। तो जिन्हें प्रपत्र क का फॉर्म होगा वो फॉर्म पर भर लेंगे, जिन्हें फॉर्म उपलब्ध ना हो तो वो सादे कागज़ पर भी सूचना मांग सकते हैं, या तो आप टाइप करा लेंगे। तो लिखेंगे bihar suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत प्रपत्र क सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी सह जिला पदाधिकारी, जिला पदाधिकारी कार्यालय, अपने अपने जिले का नाम दे देंगे और अपने राज्य का भी नाम दे सकते हैं। विषय वांछित सूचना उपलब्ध कराने के संबंध में आवेदक का नाम, पूरा अपना नाम लिखेंगे, अपना पूरा पता लिख देंगे, इसमें पिन कोड सहित लिख देंगे। मांगी गई सूचना, तो मैंने एक दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के तहत एक राज्य आयुक्त निःशक्तता के कार्यालय में एक आवेदन जमा करवाया था, जिसकी प्रतिलिपि जिलाधिकारी को भी भेजी गई थी। उसी के संबंध में मैंने यहाँ सूचना की मांग किया है, आप लोग देखें। इसमें मैंने सूचना की मांग मैं अपनी माँ दयारानी देवी की तरफ से किया है, इसलिए मैंने लिखा है मेरे दिव्यांग पुत्र प्रवीण कुमार शर्मा द्वारा दिव्यांग अधिकार अधिनियम 2016 के तहत न्यायालय राज्य आयुक्त निःशक्तता का कार्यालय पुराना सचिवालय पटना के समक्ष शिकायतवाद प्रेषित किया था, जिसमें अपर आयुक्त निःशक्तता के पत्रांक परिवाद संख्या इतना इतना को दिनांक इतना की प्रतिलिपि जिला पदाधिकारी भागलपुर को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित किया गया था। इस संबंध में मैं निम्नलिखित सूचना चाहती हूँ। पहला, जिला पदाधिकारी द्वारा की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट की प्रमाणित छायाप्रति चाहती हूँ, जैसे यह आवेदन कब किस अधिकारी के पास पहुँचा, उन्होंने उनके पास कब तक रहा, इस दौरान उन्होंने क्या कार्रवाई की। दूसरा, उन पदाधिकारी के नाम व पदनाम बताएँ जिन्हें इस पर कार्रवाई करनी थी लेकिन ससमय नहीं की गई। तीसरा, विलंब के लिए दोषी पदाधिकारी कौन-कौन हैं, दोषी पर ससमय काम नहीं करने वो जनता को परेशान करने के कारण क्या-क्या कार्रवाई की जाएगी, शीघ्र सूचना प्रदान की जाए। तो अब इसमें देखना है कि हम लोगों को निःशुल्क सूचना किस प्रकार दी दी जाती है, इसका क्या देना पड़ेगा जो हम लोगों को निःशुल्क सूचना दी जाएगी। तो निःशुल्क सूचना वे ही ले सकते हैं जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवार हैं, बीपीएल कार्डधारी हैं। वो अपने कार्ड के नंबर और उसकी छाया प्रति संलग्न कर निःशुल्क सूचना प्राप्त कर सकते हैं। तो शुल्क में वे दे देंगे, मैं गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार की हूँ, मेरा राशन कार्ड संख्या इतना इतना है, छाया प्रति संलग्न है, इस कारण धारा सात के तहत निःशुल्क सूचना प्रदान करें। पाँच में दे देंगे, यदि वांछित सूचना आपके कार्यालय से संबंधित नहीं है तो धारा छः तीन के तहत संबंधित को स्थानांतरित कर पाँच दिन में मुझे भी सूचित करें। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, मोबाइल नंबर दे देंगे, अपना स्थान, तिथि और अनुलग्नक में जो भी आपने आवेदन दिया हो उसकी छाया प्रति संलग्न कर देंगे तथा राशन कार्ड की प्रति अवश्य संलग्न करेंगे, जिसके कारण आपको निःशुल्क सूचना दी जा सके। तो और आप लोग इस धारा का भी छः तीन का भी अवश्य वर्णन कर दें, ताकि यदि आपकी सूचना दूसरे कार्यालय या दूसरे पदाधिकारी द्वारा दी जाती है तो उसे ससमय स्थानांतरित कर दिया जाए। तो आप लोग समझ गए होंगे कि आप लोग जिलाधिकारी कार्यालय से किस प्रकार सूचना मांग सकते हैं, वो भी निःशुल्क। जय हिंद।